अभी मेरे साथ हैं झारखंड सरकार के श्रम प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता जी। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि इनके सामने कितनी बड़ी चुनौती है प्रवासी मजदूरों की मदद करना। आपके राज्य में कितने ऐसे प्रवासी मजदूर हैं जो दूसरे राज्यों से वापस आ गए हैं और कितने बाहर लॉकडाउन में फंसे हुए हैं?
अभी पूरे झारखंड से नौ लाख बाईस हजार मजदूर बाहर में हैं और लगभग एक लाख मजदूर पैदल गाड़ी भाड़ा करके ट्रैक्टर से, साइकिल से, टेंपू से, जो अगल बगल स्टेट है, लगभग सभी लोग आ चुके हैं। और हमारा प्रयास है कि जो मजदूर जहाँ फंसा हुआ है उसको वहाँ रहने का, खाने का व्यवस्था, जो आने का तो कोई व्यवस्था है नहीं तीन तारीख तक। तो माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने सीनियर आईएएस पदाधिकारियों के नोडल पदाधिकारी बनाए हैं। सभी पदाधिकारी हर राज्य में मॉनिटरिंग कर रहे हैं। विभाग के मंत्री होने के नाते हम भी मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने मोबाइल ऐप जारी किए हैं, उसके माध्यम से दो लाख आठ हज़ार लोगों ने उसको उपयोग किया और सरकारी अप्रूव भी हो गया है। सभी खाते में पैसा बहुत जल्द चला जाएगा।
कितना पैसा आप मजदूरों के खाते में दे रहे हैं?
अभी एक एक हज़ार रुपये अभी जा रहा है मजदूर के खाता में। बाकी
लेकिन बीजेपी के नेता लोग तो आमरण अनशन पर बैठ गए हैं, धरना पर बैठ गए हैं कि आप एक हजार ही क्यों दे रहे हैं?
देखिए, अन्य स्टेट में बीजेपी की सरकार है, वहाँ क्या मिल रहा है? वहाँ तो मजदूर का चर्चा भी नहीं कर रहा है कि कुछ देना है, क्योंकि देश में उनकी सरकार है, अभी भी प्रदेश उनकी सरकार थी। मोमेंटम झारखंड के नाम पर, उद्योग खोला चालू करने के नाम पर, कोलबरी चालू करने के नाम पर अगर सरकार चाहती तो इतना मजदूर का रोजगार इसी राज्य में मिलता, दूसरे पर जाने का मौका नहीं मिलता। लेकिन पूर्ववर्ती सरकार ने बेरोजगारों के, मजदूरों के लिए कोई उद्योग धंधा नया नहीं सृजन किया। आज इसी कारण है कि बाहर में मजदूर जाकर काम कर रहे हैं और ये हालत में आपदा में सब फंसे हुए हैं और उनके पास कोई मुद्दा है नहीं। तीन महीना पहले तो सरकार में थे, तो जो पाँच साल खाए हैं तो बैठ के पचा रहे हैं।
लेकिन जो आपके प्रवासी मजदूर वापस आ गए हैं उनको काम देना, रोजगार देना कितनी बड़ी चुनौती है?
देखिए, जितने आपस आ गए हैं, माननीय मुख्यमंत्री महोदय निर्णय लिए हैं कि जितने मनरेगा योजना के तहत लगभग लोगों को जब दो सौ कुछ था मजदूरी भारत सरकार द्वारा, जबकि तीन सौ रुपया देने का घोषणा किए हैं, तीन सौ मिलेगा। और यहाँ झारखंड में खनिज संपदा कमी नहीं है, उद्योग धंधा, फैक्ट्री है, कंपनी है, एशिया महादेश के बहुत बड़ा बड़ा यहाँ कोलबरी भी है। तो सरकार चाहती है कि स्थानीय लोगों को यहाँ रोज़गार मिले और सरकार पूरा प्रयास करेगी कि हर व्यक्ति दूसरे प्रदेश में नहीं जाकर के यहीं रोज़गार उनको मिले और यहीं काम करे।
क्या सबसे बड़ी चुनौती है ईमानदारी से बताइएगा, कौन सबसे बड़ी समस्या है आपकी?
देखिए, विभाग में कोई समस्या कोई बड़ी नहीं है। सरकार की इच्छा शक्ति होनी चाहिए और काम करने के लिए बोल्डली निर्णय लेने के लिए आवश्यकता विभागीय मंत्री होना चाहिए। हम तो लगातार बैठते हैं मंत्रालय में, सब मजदूर से बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं क्या दिक्कत है, कौन कहाँ है। और अगर ऐसा रहता तो लोग किनारे पर चले जाते हैं, बात नहीं करते। लेकिन जो कोरोना विश्व महामारी है, ये आपदा है, ये राजनीतिक नहीं है, चाहे किसी पार्टी कोई भी समाज सेवी व्यक्ति है, सभी को मिल करके एक ही मिशन में लगना चाहिए कि कोरोना को हराना है, देश और प्रदेश को बचाना है, घर में रहना है, सुरक्षित रहना है और हमें भी बचना है और बचाना भी है।
दूसरे राज्यों में जो मजदूर फंसे हुए हैं, क्या वहां की राज्य सरकारें उनकी मदद कर रही है जितना आप चाहते हैं?
जहाँ जहाँ मजदूर फंसा हुआ है सरकार वहाँ सहयोग मिल रहा है, वहाँ के अधिकारियों से बात हो रही है, सहयोग मिल रहा है और जब आवश्यकता होती है तो हम लोग फ़ोन करते हैं तो सहयोग मिलता है।
तो आप सुन रहे थे झारखंड सरकार के श्रम मंत्री को, और ये कह रहे हैं कि जो भी प्रवासी मजदूर हैं झारखंड आ चुके हैं उनको मनरेगा के तहत सरकार रोजगार देगी और जो बाहर लॉकडाउन में फंसे हुए हैं उन तक वहां की राज्य सरकारों के माध्यम से मदद पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। उनके खाते में एक एक हजार रुपया भेजा जा रहा है। श्रीकांत प्रत्युष, रांची।